तो आज हम अगस्त महीने के हमारे तीन स्पीसीज रहते हैं उनको कवर करेंगे ताकि कल से फिर हम सितंबर मंथ का स्टार्ट कर सकें। लेकिन बस एक चीज़ है जो पुराना लेक्चर के समय मेरे को भूल गया था एक्सप्लेन करना, वो ये कि रोज़ वुड जो है वो डेसिडियस ट्रीज़ हैं। बाकी सब तो हमने एक्सप्लेन कर लिया था, ये चीज़ स्किप हो गई थी, आप इसको प्लीज़ याद कर लीजिएगा बिकॉज अगर क्वेश्चन आया तो this would be the first statement कि रोज़वुड ट्री कौन से हैं। Are they evergreen, semi evergreen? No, they are simply deciduous, that's it, बस। और अभी फिर हम चलते हैं अगस्त मंथ की तरफ। और अगस्त महीने का हमारा जो ये वाला स्पीसीज़ है इसका नाम है अनंदन्स डे गैको। तो पहला तो ये एक गैको है, हम इसको फ़ोटो में देख सकते हैं और इसका नाम यही है अनंदन्स डे, और इसको नेमास्पिस अनंदानी भी बोलते हैं। ये इतना ज़रूरी नहीं है याद करना, बस एक आइडिया ठीक रहेगा कि ठीक है ये अनंदन्स डे गैको है। अभी ये मिला किधर से है? नीलगिरी फॉरेस्ट से मिला है, एरिया से मिला है, एंड ये एंडेमिक है वेस्टर्न घाट्स का, तो ये भी आप याद रख लीजिएगा। These are endemic to Western Ghats, indigenously naturally they are found in Western Ghats, that's it. और ये डिस्कवरी इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जो स्पीसीज़ है गैको का वो ऐसा नहीं है जो एकदम जिधर फॉरेस्ट घने हैं और इंसान लोग नहीं पहुंच सकते उधर मिला है, नहीं, ये मिला है जिधर इंसान रहते हैं, near human habitation, and this is the significance behind this discovery. And, uh, I really am not getting why exactly is it significant, because either way geckos are right there at the vicinity of human beings, but maybe this is, uh, something relevant for scientific community and either way we are not supposed to deviate. तो हमने पढ़ लिया, इसका नाम है अनंदन्स डे गैको, ये नीलगिरी और वेस्टर्न घाट्स का एंडेमिक है। इसका डिस्कवरी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये ह्यूमन लोगों के साथ वाले एरिया में पाई गई। इसका साइज़ है 42 मिलीमीटर जो कि इम्पॉर्टेंट नहीं है, और जो रिजर्व फॉरेस्ट है वेस्टर्न घाट्स में उधर रोड के साइड में ये पाई गई। थ्रेट्स क्या है? नेचुरल ही है कुछ तो, जैसा कि एक लिजर्ड है कैलॉट्स, वो इसको खा सकता है, और फिर बर्ड्स का थ्रेट है और कुछ ह्यूमन लोगों का भी थ्रेट है। This is very very simple. तो हमने इसको कवर कर लिया। I don't think this is very important, लेकिन फिर भी हमको तो सब कवर करना है, सो हमने कर लिया। दूसरा है कॉप्रोलाइट। ये एक स्पीसीज़ नहीं है, कॉप्रोलाइट बोलते हैं कोई भी फॉसिलाइज्ड फीसेस को, और अभी ये फॉसिलाइज्ड फीसेस जिसको हम कॉप्रोलाइट बोलते हैं ये किधर मिला है? एक पूमा का मिला है जो कि अर्जेंटीना में था, प्री हिस्टोरिक टाइम में रहता था। This is the context, all right. और इस कॉप्रोलाइट में साइंटिस्ट को ओल्डेस्ट एक पैरासाइट का डीएनए मिला है and this is the context. तो कॉप्रोलाइट है fossilised faeces belonging to animals जो मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले रहते थे, और अभी ये मिला है एक प्यूमा का अर्जेंटीना में, एंड दैट्स इट। और अभी ये ज़रूरी क्यों है? क्योंकि इस कॉप्रोलाइट्स के शेप को, साइज़ को एनालाइज करके साइंटिस्ट इस चीज़ का पता लगा सकते हैं कि उस ज़माने में कैसे एनिमल्स थे और वो खाते क्या थे, वो रहते कैसे थे, उनका साइज़ क्या था। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी फीसेस में से बोन के फ्रेगमेंट्स मिले हैं तो इट मीन्स कि वो जानवर मांसाहारी था। अगर किसी फीसेस में से टूथ मार्क्स मिले हैं तो इट मीन्स कि वो जानवर का खाने का तरीका कैसा था ये भी समझ में आ, जा, समझा जा सकता है। This is what it is. तो बस हमने पढ़ लिया, ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल था। Coprolite, fossilised faeces of animals that lived millions of years ago and that's it. अभी हमको बात करना है इस ड्रैगन के बारे में जिसका नाम है Komodo dragon. Again this is very very simple. Context यही है कि इंडोनेशियन गवर्नमेंट ने एक जगह से लोगों को हटा के दूसरी जगह भेजा है ताकि वो लोग इस कोमोडो ड्रैगन को सेव कर सकें, कंजर्व कर सकें and this is it. Komodo national park किधर है? इंडोनेशिया में। उधर ये ड्रैगन्स रहते हैं, लोगों को हटा के दूसरी जगह भेजा है ताकि हमको इसका सेव कर सके। ऑल राइट, अब इसके बारे में जानकारी है कि ये IUCN में वल्नरेबल है, इसको हमको सिर्फ याद करना है। और ये स्पीसीज़ में से, लिजर्ड में से सबसे बड़ा स्पीसीज़ है। This is again something that we just have to memorize and this is not important. इसका IUCN status vulnerable है, यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। और ये प्रे को हंट करता है और इसका प्रे कौन हो सकते हैं? बर्ड्स हो सकते हैं, मैमल्स हो सकते हैं, इनवर्टिब्रेट्स हो सकते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती, वो सब जानवर हो सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि कोमोडोस का जो बाइट है वो बहुत जहरीला होता है। इसमें ये सिक्रेट करता है एक एंटीकोगुलेंट, ऐसा चीज़ जो कि हमारे ब्लड को क्लॉट होने से रोकेगा। सो दिस इज़ इट. हमारा अगस्त मंथ के सब स्पीसीज कवर कर लिए। ये वाला बहुत ही सिंपल था आज वाला लेक्चर, तीन चीज़ें ही हमने कवर करी, कवर की। आप इसको रिवाइज करिएगा और दिस इज़ इट. कल के लेक्चर में हम सितंबर मंथ की स्पीसीज से स्टार्ट करेंगे। तो कोमोडो ड्रैगन हो गया, इंडोनेशिया में मिलता है, इंडोनेशियन के कोमोडो नेशनल पार्क में वल्नरेबल है, largest living species of lizard, that is it. So thank you once again, and you can download the PDF from the P D Telegram channel, the link of which I would be putting right there in the description box. Thank you once again and goodbye.